नमस्कार जैसा कि आप सभी जानते हैं कि शिक्षा जो है वो सफलता का आधार होती है और कहते हैं जब आप सिक्षित होते हैं तो आपका परिवार सिक्षित होता है आपका समाज सिक्षित होता है और शिक्षा कि अगर मैं बात करूँ तो सीखने की कोई उम्र नहीं होती हैं बलकि हर रोज सीखते हैं और जब बात education की आती है तो हमारे जबलपुर शहर की अगर मैं बात करूँ तो यहां से बच्चे जो हैं वो higher education के लिए बाहर जाते हैं उसके बाद उनका job लगता है और वहीं settle हो जाते हैं कोई वापस लोट कर अगर मैं बात करूँ तो गिने चुने लोग ही आते हैं जिनको संसकार धानी से प्रेम होता है और जो इस मिट्टी से जुड़े होते हैं और आज रेवर टीवी डिस्टल मीडिया में हम आपकी मुलाकात जिन से करवाने वाले हैं उन्होंने अपनी प्रा करूँ उस इंजिनरिंग के दौरान उनका सेलेक्शन होता है कैसे उन्होंने इनफोसिस कंपनी जॉइन की वहां पर वर्क किया और उसके बाद उन्होंने MBA किया और जबलपुर से जो सफर उन्होंने शुरुआत की थी वो लंदन तक पहुच गया लंदन की एक जानी-मानी उन्वरस्टी में MBA किया और तो और एजुकेशन के सिस्टम को बारीकी से जानने के लिए उसके रूट तक जानने के लिए उन्होंने कई देशों की भी कह सकते हैं कि जाकर नफस्ट टोली और भ्रमन किया और उसके बाद उन्होंने ये सारा जो एक्सपीरेंस है उसको लिय और संसकारधानी की मातरी में आ गए कहते हैं जब तक आप रिस्क नहीं लेते तब तक सफलता भी आपको नहीं मिलती तो पहला रिस्क था इन्फोसिस कंपनी को छोड़ना और दुबारा जबलपूर शहर की तरफ मूव करना और फिर एक रिस्क उन्होने लिया जब वो पूश्टे हैं ये कि जबलपूर की जो बच्चे हैं जो पलायन कर रहे हैं खासकर हायर एजुकेशन के लिए जौब के लिए वो ये चाहते हैं कि ये बच्चे हायर एजुकेशन करते हुए वो यहीं पर रहे और अपना करियर बनाएं और जबलपूर शहर में नित नय तो आईए देर न करते हुए हम आपकी मुलाकात करवाते हैं डॉक्टर सुधांशु गुपता जी से जो कि इसमें MM International School चला रहे हैं बच्चों के लिए इसके अलावा अगर मैं BJP Party की बात करूँ तो विदेश संपर्क विभाग के प्रदेश के सहसेयों जग पतपर हैं और सम सेवा हमेशा करते रहते हैं तो सबसे पहले स्वागत करते हूं जानते हैं कि कैसा रहा उनकी जीवन का ये सफर बहुत-बहुत स्वागत है आपका नमशकार रेवर टीवी डिस्रल मेडिया में तो मैंने कुछ बाते आपकी शेयर की हमारे पबलिक से मैं चाहते हूं कि एक बिये किया और फिर जबलपुर आना हुआ तो कैसा रहा ये सफर आपका देखे सफर तो बहुत अच्छा था जी लोगों को जिन्दीगी निकल जाती है ये समझने के लिए कि करना क्या है जी तो मेरो को तो जल्दी संसकारधानी में मा नर्वदर के आश्रवात से मेरो को य जिसके कारण में ये आया मैंने बहुत एक्स्पीरियंस किया मेरी इंजरिंग बार से आजा साब को माई आप के मा अपने शेहर के लिए कुछ करो अपना परिवार तो कोई भी पाल लेता है ये मैं अच्छा लगेगा बहुत बड़ी बात है तो उस मोटिवेशन से फिर जो कि मैं इती बेग्राउंड का था था और मेरे डैड का बिजनेस था तो मेरे को लगा कि अब चुकि एक टेकनिकल फील्ड से कि मैंनेजमेंट फील्ड में आना और यहां आके करना वाय नौट फोर एंभी एंफोसिस तो उनके स्कॉलर्शिप बेज हमें ओफर मिला मैं इंग्लेंड गया इंग्लेंड में मेरा एंडिम्रा बिजनेस स्कूल में में मेरा एंडॉल्मेंट हुआ वहां से एंभी ए किया कंट्रीज उसमें लाउट था वहां गया और एक्स्पिरियंस लिए हम लोगों ने वह सारा एक्स्पिरियंस लेके जब मेरे साथ मेरी वाइस भी थी वह भी एसेंचर में थी तो हम यहां आए और हमने चुकी यहां कुछ करके दिखाना था हम लोगों को उस समय जब हम फेसिस आ रहे हैं लेकि उस टाइम में नहीं था तो फिर वी थौट ओफ की वाइनोट गो फोर सम शोचल वर और ऐसा नॉट ओनली बिजनस यह बिजनस में नहीं कहूंगा यह समाज सेवा ही है इस्कूल लोगों के बाद बहुत पैसा है सारी चीजे लेकिन जो रिस्पॉं मेरे बच्चे भी इसी स्कूल में एम एम इंटरनेशनल में है बहुत बड़ी बात है अधिकतर मैंने जबलपुर शहर में देखा है कि लोग स्कूल खोल लेते हैं बट ओपन करने के बाद जो उनका बच्चा खुद कॉन्वेंट में पढ़ रहा होता है लेकिन आग सुधा जो और बच्चो को मिलनी है वो इनके बच्चो को भी मिल रही है तो यह एक उधारन है जबलपुर शहर के लिए इसा ही होना चाहिए जो ही मोटिवेट किया मेरे को कि ऐसा कोई भी एक्सपेट नहीं छोड़ेंगी हम की जिससे हमारे बाकी बच्चों को भी ना मिले तो मैं थ्रेड बनाते हैं स्पिनिंग वील्स करके उसको वैल्यू समझ में आती है उनको कि आज कैसे कपड़ों कैसे बनते हैं तो यह वैल्यू एजुकेशन देने के साथ साथ कथा सेशन यहां कराते हैं तो अपने नीव को जोड़ के रखना उनको संसकाराते हर एक एक चीज दे है तो एजुकेशन तो लेगा लेकिन मल्टी डैनेमिक उसकी परसनाल्टी जो है वो डैबलफ होगी और कहीं न कहीं उसके फ्यूचर की जो नीव आप संसकारों से परिपूंड कर रहे हैं यह अपने आप में काबले तारिफ हैं मैं ऐसा एक्जामपल बनाना चाता हूँ ज हमारा भी जॉब चल रहा है मैं MbE के साथ साथ हम लोग को पार्ट टाइम जॉब भी करना पड़ता तो वह पर जॉब भी कर रहा था हैं सारी चीजे हैं लेकिन आज जब यह चेंजिस देखने के बाद आज जब वो दोस्त लोग हमें देखते हैं तो वो बोलते नहीं आप जब भी कारण और उन से इंस्पायड होके मैंने यह पर्टी भी जॉइन के लिए उनने नया दाइत में मेरो का नराई सहल जब बिकॉस अग्स्पिरेंस ओंडी के एक नया विंग तयार किया है और इसमें हम जितने भी इंडिन डाइस्पोरा हैं महार उन मद्द्देश के उनको connect करने के लिए अपनी policies को बताने के लिए उनको अभी कि जो हमाए जिस कारण से हमारा brain drain हुआ है वो हम brain gain में कैसे convert कर सकें तो हम मद्द्देश की सारी policies सारी चीज़ बताके उनको वापिस अपने मद्द्देश से connect करना चाहते हैं तो एक नया दाइत भी हमेंने लिय जो यह एनराई सेल का तुरी कोशिश कर रहे हैं कि जितने भी हमारे भाई बहन बहार है तो अपने मद्देश से connect कर रहे हैं और एक छोटा सा एक्जामपल बने कि वापेस हमारे संसकार धानी में भी आप देख रहे होंगे कि दिन पर दिन development हो रहा है मेरे को लगता है मद् करता हूं कि जहां पर भी हैं आप अभी मल्टिनेशनल कमप्टीज में एक बार वापेस जबलपूर के ओर रुखें इसमें हमारे शहर का और हमारे प्रदेश का नाम रोशन हो तो जो दोस्त आपको रोक रहे थे और आपको यह कह रहे थे कि डिसीजन लेना एक रिस्क है औ कि अज़ वही मजाक में कहते हैं कि सुधान शुभाई मेरे को जॉब में रख लेना कि मैं इंडिया आना चाहरा हूं तो मेरे को गाइड कर देना तो अच्छा लगता है कि और एक बेस्पार्ट क्या है कि आप अपने शहर में रहते हैं जो मेरा एसा मानना है नो डॉड पताना कि 200 प्लस फैमिली हैं जो हमसे आज जोड़ी हूए है क्या बात अच्छा लगता है और ममी बापा भी खुश होते हैं कि कम से कम जुड़े हैं और आगे आने वाली हमारी जनरेशन भी हैं मैं अगर बाहर रहता हो सकता मैं इंग्लेंड में कुछ अच्छा करता लेकि तो है कि आने वाली जनरेशन कम से कम जो हम लोग कर रहे हैं वो गुड़विल आगे मेरे बच्चे उसको फॉलो करें और उसको आगे लिए तो हम आपसे उमीद कर सकते हैं कि आने वाले फ्यूचर में जो फ्रेंड सापके नराई हैं उनको आप जबलपुर आने के लिए ए कुछ वर्कशॉप यहां के स्टूडेंट्स यूद के लिए रखेंगे ने यह हमारा डेपार्टमेंट एनराई सेल यह लग चुका है नोट ओली फ्रेंड हमारे जितने भी बहार ओवर्सी फ्रेंड ऑफ बीजेपी भी हैं जितने भी मद्दबदेश के डाइसपोर है हर कं करेंगे तो हमारी बातचीत चल रही है हम कनेक्ट कर रहे हैं लोगों को विश्वास है नरिन मोदी जी की फॉरेंड पॉलिसी में उनको विश्वास है और कही न कहीं वह एक तरीके से वापस आने के लिए और ब्रेन जो गेन करने के लिए वो लोग तट पर लगे हुए है और हमारा उसमें वर्किंग चालू है और उमीद करते हैं कि आने वला समय मदबदेश के लिए बहुत अच्छा रहेगा वापस लोग आएंगे और कहीं न कहीं हम लोग की मदद करेंगे अपने प्रदेश को आगे करने के लिए अपने शेहर में वापस जैसे मैं आया हूँ मेरे को लगता है कि बाकी लोग भी आके कहीं न कहीं हर शेहर में अपने कुछ न कुछ वहाँ पर योगदान देंगे। आज अगर मैं मद्यप्रदेश की बात करूं और जिबलपूर की बात करूं 2014 निकल गया 2019 आया उसके बात भी जो यूध है थोड़ा और कॉन्टेक्ट वे उन्होंने किया लेकिन अब थोड़ा सा कमी महसूस हो रही है मुझे ऐसा लगता है लोगों का ये कहना है अगर मेरा ये मानना है कि जो यूध है उसको जोड़ना चाहिए अगर मैं यूपी और एंप को कंपारिजन करूं तो मैं आपको बताओं कि जब अभी रिसेंटली यूपी में चुना हुए थे तो उसमें योगी जी जब जीत कर आये तो भाई बहन है उनका धन्यवाद कहीं न कहीं मेरी जीत के लिए उनका परिश्रम था तो ये चीज एमपी में थोड़ी कम लगती है क्यों क्योंकि मैंने ये देखा है कि मैं यूपी में इसलिए में बात करूँ क्योंकि ट्विटर पे उस समय मैं भी थोड़ा सा एक्टेव थ और उसे में यह लगता था कि यूपी में जो यूथ है वो थोड़ा सा कह सकते हैं एजुकेट जो है काफी जादा है और वहां की प्रॉब्लम्स को वहां के डेवलम्मेंट को बहुत अच्छे तरीके से जानता है इन डाटा अगर हम MP की बात करें तो MP में ऐसा देखने को कम मि करता है इस्पेशली अगर में जबलपूर की बात करूं और पॉलिटिकल जो जन प्रतिनीदी हैं उनकी भी बात करूं तो वह जनता से समवाद नहीं करते हैं सबसे बड़ी समस्य यहां यह आपको क्या लगता है नहीं समवाद तो होता है हमारी पाटी में आप देखेंगे हर जिले में कहीं न कहीं कारिकम जितने भी कारिकम में होनगे हमेशा समवाद हुआ है और पब्लिक कनेक्ट कर रही है आज ही हमारे कल ही हमारे समवेदन शील मुखमंती जी ने आप देखिए आप देखिए हर एक-एक इतनी समवेदन शील सरकार है कि हर एक-एक आप कि रोज़गार से लेके उनको स्टेफन से लेके आप देखने रहा है आप कोई भी अगर आप उद्धिमीय ओजना देख लिजे हर यूथ को चांस मिल रहा है और लोग स्टाटप कर रहे हैं, और लोग कनेक्ट कर रहे हैं, आने वाले आप समय में आप देख लिजेगा, आपको, उसमें रिजन देखे लिएगा, अपको, मेरा समबध एक्चली, CM तो खैर जनसभा को संबोधित करते हैं, बट मुझे यसा लगता है कि जैसे बाकी के करते हैं, चाहे वो विदायक की बात कर लीजे, पारशत की बात कर लीजे, सांसद की बात कर लीजे, क्योंकि अगर मैं MP की बात करूँ, तो कि चार बार से सांसद जो है हमारे राके सिंग जी है, संबोधन जनता से प्रतेक शेतर में जाकर करना मुझे तो अभी तक नहीं द आप देखिए उनके कारण आज शहर में आप देखिए इतनी बड़ी बड़ी उपलब्दी है अज मध्यपदेश का सबसे बड़ा फ्लाइओवर बन रहा है सबसे बड़ी रिंग रोड बन रही है सारे इंटरनेशनल एरपोर्ट की प्लानिंग हो गई है आप देखिए मेरे क को तो विकास देख रहा है यहां पर विकास लेकिन उद्द्योग कहां आ रहे है आप बताएं चार बाड से सांजद रहे चुके हैं कहीं उद्द्योग कितने आई कितने बड़े इन्वेस्टर्स मीट यहां पर हुई आप यहां पर देखेंगे पूरा आपका रिछाई एर मेरे को ऐसा लग रहा है कि आप यह अपनी जल्दबाजी होगी आप देखें जल्दबाजी ने यह मेरा नहीं एक्चली जनिता का यह सवाल रहता है कि हमारे शेहर में बहुत कम योजना आती जैसे जैसे मैं पी में कोई भी योजना आती मैं आपको मैं बताना चाहूंगी तो पहले सबसे पहले जो अधिकार मिलता है इंदौर को चला जाता है फिर भोपाल को फिर ग्वालियर को बचा हुआ जबलपुर और बहुत सारी चीजे भी अब हम सब प्रयास कर रहे हैं कि हमारा जबलपुर भी नंबर वन रहे हैं इसलिए मैं कहारी है हमेरा भी और हम प्रदिनीदी हैं सारे लोग मेहनत कर रहे हैं और आप देखिएगा आने वाले समय में जबलपुर भी नंबर वन रहेगा आज इन दौर इसलिए नंबर वन है क्योंकि वहां का सांसत शाम को भी सवाल उठाता है जो मांग करता है प्रधानमंत्री सुनते हैं सबसे पहले य आप देखेंगे जितनी महनत हमारे सांसत शाम कर रहे हैं आप देखेंगे उसका रिजल्ट आने वाला है अप देखेंगे ईक फ्लाई ऊवर ёब बन रहा था अब ही वो कम्प्लीट नहीं हुआ है या उनकी बात नहीं कर रही है एक उछे वह प्रधाय परösट हो गया बरसात एन मौके पर खड़ी है सड़कों में गड़े हो जाएंगे और आप जबलपुर की इस्थती जानते हैं कि जैसे ही बरसात आती है जल प्लावन साथ मेले क्या देखे जबलपुर में गड़े आप जहां की बात है आज काल इतनी हाई-टेक मशीन से हैं इतना है आप पैरल वर्क चल रहा है आप देखेंगा अगर फ्लाई ओवर बन रहा है तो नीचे की रोड्स भी पैरल बनती जा रही है लेकिन एक कंप्लीट हो जाने देते आप लोगों की वहां डिमांड है डिमांड के बेसेज में ही ये फ्लाई ओवर्स की रिक्वार्मेंट बनी प्रपोजल है हमारा मतलब नेता हूं कि जहां डिमांड रहेगी कि भाई मेरे शेतर में भी बनना चाहिए वहां बनी है ने शेतर की बात नहीं देखें ये तो आहां पुब्लिक की बात है हर सुविधा जनक दिकिसांसत का रोल होता है कि हर एक एक नागरिक को तकलीव को सम आएंगी और मैं आपके चैनल से अपील भी करता हूं कि हमारे भी जबलपुर के भी जितने भी लोग बहार वेल सेटल है या इस्टैबलिजड है बड़ी बड़ी कंपनी उसके कोई वाइस चेर्मेन बन गया है कोई है आप एक बार वापस आईए उनसे अपील करिए अपन रुकेंगे अपने शेहर में और अपनी जो इन्टिल जो उनकी कापिलियत है जो बाहर दूसरे स्टेट में कर रहे हैं वो रुक के अपने शेहर का अपने प्रदीश का वो विकास करेंगे यहां की जो यूथ हैं हम उनसे मिलते हैं तो उनका यही कहना रहता है कि अगर मेडिकल के लिए भी आप सोचिए एक समय ऐसा था लोग यहां पर ट्रीटमेंट कराने आते थे और आज नागपूर जाते हैं जबकि हमारे पास मेडिकल है विक्टोरिया है मैं वहीं बोल रहे हूं कि एक समय ऐसा था उसके बाद लोग नागपूर के और पलायन करने लगे आ आज फिर से मेडिकल और विक्टोरिया आ रहे हैं लेकिन उनको जागरु करना पड़ेगा हमको यह तो बहुत अच्छी बात है क्योंकि एक सरकारी अधिकारी वो मेडिकल और विक्टोरिया में जाकर अपना ट्रीटमें नहीं कराता आप बहुत सारे निउस पेपर में एक कलेक्टर का बच्चा, एक SP का बच्चा, एक सरकारी अधिकारी का बच्चा सरकारी स्कूल में जाकर पढ़ेगा वहां पर जाके उन सुविधाओं के साथ में पढ़ेगा उस दिन भारत बदल जाएगा यह आपका कहना सही है लेकिन हमारे माननी मुखमंत्री जी ने जो स्कूल का डेवलप्मेंट हो रहा है उसमें सारे इंफसर जैसे आप यह प्राइवेट स्कूल देख रहे है वैसे ही आपको सरकारी स्कूल भी नजर आएंगे आप थोड़ा समय रखिए जहां तक बात है मेडिकल उसका तो आज भी मल्टी स्पेशलिस्ट होस्पिटल में ज जागरुक करना पड़ेगा हमारे सिटी के प्रति जब तक हम पब्लिक को जागरुक नहीं करेंगे क्योंकि अधिकारी अपना काम करता है तीन साल के लिए आता है चला जाता है लेकिन जनप्रतिनीदी जो है उसको यह पता होता है कि उस अधिकारी से काम कैसे लेना है और प वो अवेर नहीं होगा तो प्रॉब्लम होगी प्रॉब्लम यही है मेरे को ऐसा लगता है कि अभी जुश्थिती है बहुत अच्छी है और आने वाला समय और सुर्णिंग होगा और मेरे को ऐसा लगता इस शहर के लिए बाकी जितने भी जनप्रदिनी दी है प्रॉब्लम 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 यही है मेरे को ऐसा लगता है उमीद है कि यह सारे चीजें यहां पर हो भी रहे हैं और आगे भी और बैटर होंगी और जिस जैसा हम चाहरे है कि युवाएं बाहर ना जाएंगे अब इंफर्स्रुक्ट्टर डेवलप्ल हो रहा है अब जो development जैसा आप देख रहे हैं कि हैदरबाद, पूने, बैंगलोर, उस दिशा में ये जबलपूर बढ़ रहा है और मेरी उमीद है कि सब लोग अपने यहां पर रुक के अपने जबलपूर नमबर वन बनाने के लिए अगरिसे रहेंगे और कोशिश करेंगे, और होंगे और वो वापस आएंगे और अपने मार्धियूमी, अपने शहर के लिए उतना उसाहिट से काम करेंगे. कुल मिला के अगर मैं कहूँ तो डॉक्टर सुधानशु गुपता जी बहुत पॉजिटिव है, आप चाहे उनसे होट टॉक कर लीजिए, चाहे मुस्कुरा के कुछ पूछ लीजिए, वो अपना बैलेंस रहते हैं और यह सबसे बड़ी अगर मैं कहूँ आगे भविशी मे सबसे बड़ी बात है, आज के समय में आवशकता है हमारे युवा को यह बताने के लिए कि संसकार क्या है, अगर उनको हम बच्पन से संसकारित करते हैं, जैसा कि इनके स्कूल में उनने बताया कि कथा वाचन भी होता है, उनको साहित के प्रति भी बताया जाता है, चर्खा के पास लेके जाया जाता है, सूत कैसे काते हैं, उसके बारे में बताते हैं, तो यह कही न कहीं कह सकते हैं कि एक पूरा कैपसूल है इनका स्कूल किस चीज का परसनाल्टी को डैवलब करने का हर बच्चा आता है सबसे पहले हमेरे चौकर में पैर पढ़ता है फिर आप चाहिए वो नरसरी का हो प्लेव बच्चा हो चाहिए ट्वेल्ड का हो लेकिन आपने देखा होगा गेट में पैर पढ़ेगा फिर वो सरस्थी मा के पैर पढ़के ही जाएगा तो ये संसकार देना भी हमारा अध्यात्म और सनातन को आप आगे बढ़ा रहे हैं जो आप कदम रखने जाएंगे और जो आपको इंपोर्टेंट पद मिलेंगे और जिसके लिए आप ये कदम आगे बढ़ा रहे हैं एजुकेशन समास सेवा और राजनीती ये तीनों का तालमेल बनाकर आप यूँही सकारात्मक तरीगे से चलते रहे हैं ठालम więcej से अदेवाब तीनों को अड़ा आप प्टिह करें लेह हैं